जब भी आप सुवित के दरू टैली में entry send करेंगे तो कभी कभी ये situation आएगा आपका entry टैली accept नहीं करता है तो उस situation में आप simple check कर सकते हैं कि क्या reason है जिसकी वज़े से entry टैली में fail हो रही है जाने से उसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले तो टैली का आपका जो भी file location ह उसको open कर लीजे यहाँ पर IMP format का file रहेगा उसको double click करिए notepad में open हो जाएगा अब last में इसका scroll कर लीजे यहाँ पर आप देख सकते हैं error 1 उसके उपर आप देख सकते हैं error का पुरा reason आपको यहाँ पर मिलेगा इस इसाप से अगर आप देखो अगर सब कुछ blank है that means पहली अपना education mode पर है और उस वज़े से entry नहीं लिए तो simple इस तरीके से आप ये notepad में IMP file में reason चेक कर और उसके according अप changes करो और वापस सुविद से वो entry अप transfer कर दो send transaction करके तो वो successfully हो जाएगा